बिस्मिल्ला इर्रह्मान रहें वेलकम बैक वन्स अगेन आज हम अर्थमेटिक ओपरेटर्स के ऊपर एक और प्रेक्टिकल सेशन लेते हैं इस प्रेक्टिकल सेशन के अंदर हम एक स्टुडेंट के मार्क्स को कल्कुलेट करने का एक प्रोग्राम लिखते हैं देखिए राइट ए प्रोग्राम तु फाइंड आउट टॉटल एन परसेंटेज ओफ इस्टुडेंट मार्क्स वेर रोल लंबर नेम एन मार्क्स ओफ थ्री सब्चेक्स एंटर फ्रॉम दर कीबोर्ड अर्थार कीबोर्ड से हम इस्टुडेंट का रोल लंबर और नेम और तीन सब्चेशियों के मार्क्स एंटर करेंगे और उसका टॉटल और परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे ठीक है तो चलिए इसके स्टेप्स देखते हैं पहले सबसे पहले नया प्रोग्राम लेना इसके बाद रोल लंबर नेम और त्री सब्चेक्ट के मार्क्स आपको रीड करने हैं फिर इसको टॉटल और परसेंटेज को कैलकुलेट करना है इसके लिए फॉर्मूला दिया गया है टॉटल इसकोल तू सब्चेक्ट वन प्लस सब्चेक्ट टू एंड सब्चेक्ट थृ परसेंटेज के लिए टोटल इंटू हंड़ेड अपॉन थ्री अंड़ेड हमने ये एजूम किया है कि एक सब्चेक्ट का मैक्सिमम मार्क्स वन हंड़ेड है तो तीन सब्चेक्ट का टॉटल हमरा थ्री अंड़ेड हो गया ये हमरा टॉटल का फॉर्मूला है फिर इसके बाद ये रिजल्ट स्क्रीन पर डिस्पले करेंगे और हमरा प्रोग्राम खतम करेंगे ठीक है तो ये हमरे स्टेप्स थे चलिए इसको प्लोच्र बीजलिये लाद पहले स्टार फिर राल लंबर नेम अच्ब्जकर 1 2 3 ओतली हमरे स्त्या ट्सक्ट थे अटल थे बात इस बात प्रफेटले अंड़े एका ट्री करेंट roll number name total and percentage then stop these are graphical representation of our steps start say stop के बीच में जो भी processing है वो आपको flowchart के माथ हम से दिखाई गई है ठीक है then चलो let us do the same coding with the help of C++ programming language at first write a comment about your program कि आपका प्रोग्राम क्या कर रहा है यह top के ऊपर यह double slash लगा के लिख दिए this is also called single line comment ठीक है अब फिर library fire include कीजिए iostream.h conio.h for clear screen and get ch iostream.h आपका scene see out के लिए है फिर main function void main opening brass variable declare कीजिए हमें total जितने variable चाहिए तो सबसे पहले देखिए row number subject1 subject2 subject3 and total यह 5 variable हमने integer लिये है number without decimal point float यह number with decimal point हमने declare किया है percent फिर name चुकि character type है string type है तो इसको हमने character लिया है bracket के अंदर हमने total number of characters एक name में कितने आ सकते हैं इसकी maximum limit लिखिए तो इसमें 0 to 14 अथार्थ 15 characters name में store हो सकते हैं ठीक है फिर इसके बाद clear screen फिर screen पर message display होगा see out के माध्यम से enter roll number name and marks of three subjects यह screen पर display होगा फिर see in के माध्यम से आपने roll number name और subject 1 subject 2 and subject 3 read करने हैं फिर formula लगाईए total calculate करने के लिए total is equal to s1 plus s2 s3 फिर semicolon लगभग सभी statement के end में आ है जहां नहीं आएगा वो आपको बता दिया जाएगा ठीक है तो इस बात का जरूर ध्यान रखे otherwise run करते से में error message आएगा percentage is equal to total into 100 upon यहां पर 100.0 में ने दिया जब दो हम integer operands को calculate करवाते हैं तो result उनका integer में ही आता है जब percentage calculate करेंगे यह तिनों हमारे operators हैं वो integer हो जाएगे तो इसलिए हमने कहा किया एक को float बना दिया dot 0 लगा के ताकि हमारी calculation का result है वो floating point में आए mix में आए ताकि result सही हो ठीक है otherwise इसका fractional part खतम हुजाता इसके बाद roll number name total और percentage यह हमने बारी बारी से display कर दिये इसमें देखिए roll number is equal to यह double quotation में लिखा यह constant है जो का जो स्क्रीन पर display होगा और roll के variable है इसके अंदर जो value हमने read की है वो display होगी likewise name है total y total is equal to constant है और small में total आपको नजर आ रहा है यह variable है ठीक है तो इसमें जो calculated value है वो आएगी likewise आपका percentage है तो roll number name total percentage screen पे display करवाएंगे यहां slash n आपको यह नजर आ रहा है तो यह roll number display करवाने के बाद next line में जाएगा name display करवाने के बाद next line में total display करवाने के बाद next line में percentage display करवाने के बाद next line में और इसके साथ फिर यह डिस्प्ले करके वेट करेगा कि हम की बोर्ड से कोई भी की प्रेस करें ये काम है हमारा गेट CS फंक्शन का इसके साथ आपका ये प्रोग्राम क्लोजिंग ब्रेस के साथ खतम होता है चलो अब इसी प्रोग्राम को हम लाइव डेमो देखते हैं C++ के माथ्यम से तो ये खतम करेंगे और C++ यहां से TC चला लो ये देखिए ये पहले से अब बार बार स्टेप रिपीट ने करनी पड़े तो मैंने पहले ही टाइप कर लिया था इसमें ये प्रोग्राम है देखिए फाइल उपन एस्टी यूडी के नाम से मैंने सेव किया है आप कोई भी नाम से इसको सेव कर सकते हैं इसको उपन किया ये पहले उपर कमेंट फिर उसके बाद आयो स्ट्रीम डोट एच कोन्यो डोट एच वाइड में रोलंबर एस वन एस तुए थरी ये देख लेजिए वही प्रोग्राम जो अभी मैंने पावर पॉइंट परजिंटेशन के उपर आपको दिया है उसी का यहां पर मैंने नोट पैड में कोपी पेस्ट करके डाला है सेम वर्क हूब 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 ही प्रोग्राम है अदलब कोई फुलिस्ट और कोमा का भी इसमें चेंज नहीं है कंपाइल कर लेजी कोई अरर नहीं है इसके बाद रन कर लेजी रोल लंबर सपोज वन जीरो वन नेम उमेद थ्री सब्जेक्ट रेमार्क्स सिक्स्टी फाइव सेवन्टी टिप्टी फाइव या लेजी रोल लंबर नेम टॉटल और परसेंटेज यह आपकी स्क्रीन के ओपर डिस्प्ले हो गई है इसी तरीके से आप एक बार फिर रन करके देख लीजिए रोल लंबर सपोज वन जीरो टू आमार्क्स आप लोगों को यह प्रेक्टिकल सेशन समझाया होगा पसंदाया होगा धन्यवाद